हेलो दोस्तों, मैं हूं शेफाली, Yes Tvee में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है what a meditation. आज हम आपको बताएंगे Meditation के बारे में कुछ बातें। दोस्तों, जैसे ही फ़ोन के हैंग होने पर उसकी फाइल्स को क्लियर करना चाहिए, उसी तरह इंसान का दिमाग हैंग होने पर उसको Meditation करना चाहिए। जैसे कि आप सब जानते ही होंगे, जब भी हमारे फ़ोन में कोई भी हैंगिंग प्रॉब्लम आती है तो हम उसकी कुछ फाइल्स को डिलीट करते हैं। ऐसे ही जब भी इंसान के दिमाग में कोई बुरी बातें आती हैं तो उसको Meditation करना चाहिए। Meditation हम सबको करना चाहिए। कुछ लोगों की सोच ये होती है कि Meditation उसी इंसान को करना चाहिए जिसको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है, जिसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। Meditation हम सबको करना चाहिए। Meditation जो व्यक्ति हमेशा खुश रहता है उसको भी Meditation करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों, आप सब जानते ही होंगे कि फ़ोन का हम सोल्यूशन तो निकाल ही लेते हैं। फ़ोन के हैंग होने पर हम उसकी बैकग्राउंड एप्लीकेशनों को डिलीट कर कर अपने फ़ोन को बिल्कुल स्मूथ कर लेते हैं। लेकिन जब भी इंसान का दिमाग हैंग होता है, उसके दिमाग में उल्टी सीधी बातें आती हैं, तो तो आपको पता ही है कि क्या होता है। उसका दिमाग ओवरलोड हो जाता है और वो सारा गुस्सा अपने बच्चों पर, अपने घर वालों पर निकालता है। ऐसे में उसको Meditation करना चाहिए। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि Meditation बहुत ही अकेले जगह में और शांत जगह में करना चाहिए। Meditation आप कहीं भी कभी भी कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही मैं कुछ क्रिया आपको Meditation के बारे में बताना चाहूँगी। आप कहीं भी कभी भी किसी भी जगह पर बैठे हुए हैं तो आपको एक Meditation ऐसा करना चाहिए, आप जहाँ बैठे हैं आपको अपनी नाक से लंबा सांस लेना है और उसको छोड़ना है। ऐसे में आपको ये ध्यान रखना है कि आपका मुंह हमेशा बंद होना चाहिए, आपको सिर्फ नाक से सांस लेना है। और दूसरी Meditation हमारी क्रिया है चैंटिंग Meditation. इसको हम बोलते हैं दोस्तों मंत्रों का उच्चारण करना, जैसे कि ओम नमो शिवाय, ओम साई राम। आपको लगातार ओम नमो शिवाय का उच्चारण करना है कहीं पर भी बैठकर। तो दोस्तों, Meditation हर एक इंसान को करना चाहिए। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी यह वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.